हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब राम जी की पाच्छाला में आपका बहुत-बहुत स्वागत है उम्मीद करता हूँ आप सब भी अच्छे ही होगे और आपकी तयारी बहुत ही बहतर दंग से चल रही होगी चाहे आप किसी भी एक्जाम की तयारी कर रहे हो आप सब को पता है कि हम लोग हिंदी साहित्य को पढ़ रहे हैं और अब तक हमने लगबग आठ भागों को पढ़ लिया है आठ या नो भागों को हमने पढ़ लिया है जिसमें हमने हिंदी साहित्य का कालवी भाजन पढ़ लिया है उसके बाद हमने आधिकाल को समझ लिया है हिंदी का विकास्करम पढ़ लिया है आधिकाल से संबन्दी चीतनी बेरोचों है उन्हों सबको देख लिया है और भक्तिकाल को विश्तार से बहुत पढ़ा है ये किकपंगत्यों को पढ़ा है जो एक्जाम में आपसे पूछी जाती है शायद ही आपने पूरे यूट्यूब पर आज तक इस तरही कवरेज देखी होगी और आगे भी आपको इसी तरही कवरेज मिलने वाली है तो आपको जैसा पता है कि हिंदी जो साहित्य है उसको चार भागों बाटा जाता है सबसे पहला है आदिकाल उसके बाद पूरु मध्यकाल का जाता है जिसका नाम भक्तिकाल है जिसको हिंदी साहित्य इतियास का स्वन यूग माना जाता है उसके बाद आता है उत्तरमध्यकाल जैसा मेरे पीछे लिखा हुआ है और इसका नाम है रीतिकाल और रीतिकाल के बाद जो समय आता है वो आधुनिक काल आता है जिसको गद्यकाल के मिनाम से जाना जाता है तो आज हम लोग शुरू करने वाले हैं रीतिकाल जिसको मैं आपको क्या है क्या छूट गया मैं और जितने भी कवी हैं उनको कितने वर्गों बाटा जाता है जैसे आप सब को पता है कि रिती सिद्ध होते हैं रिती होते हैं और रितीमुक्ट कभी होते हैं यह आपने जरूर पढ़ा होगा तो आज हम पहले यहां तक कवर करेंगे अगले पहाग में हम इन सभी कवियों की रचनाओं को देखेंगे और महत्पुन पंक्तियों को समझेंगे जो आपके exam point of view से बहुत जादा important है तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले जैसा मैंने आपको बता दिया कि हम लोग रीती काल के नाम करण के बारे में देखेंगे जैसे आपने सुना भी है कि आधुनिक काल का भी नाम रखा गया वीर गाथा काल रखा गया आधी काल रखा गया है ना अलग अलग नाम उसमें थे तो इसी तरह इसमें भी नाम है और वहाँ जिस तरह आपसे नाम पूछ सकता है कि ये वाला नाम किस ने दिया ये वाला नाम किस ने दिया तो यहां से भी आपका प्रश्ण बन सकता है कि रीती काल के कोई ये तीन नाम जो है उनको किस किस ने दिया या डिरेक्ली पूछ सकता है कि रीती काल को रीती क तो vichwa Nat Prasad Mishr ने बत काह। श्रिंगार काल क्यों कहा गया क्योंकि आपको आगे जाने पर पता लगेगा कि रितिकाल में जितना भी साहित्य लिखा गया वो शंगार रस से परिपून था और आगे और भी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएं जैसे से मैं आपको पढ़ाऊंगा उसके बाद इसके उदे होने के क्या कारण माने गए मतलब क्यों आया ये इससे पहले भक्तिकाल चल रह आई आश्रे दाता किसको कहते हैं जो किसी को आश्रे दे शरण दे उसको अपने पास रखे खाने पीने का समान दे आज इवी को पारजन का उसके संसाधन जुटा है उसको बोलते हैं आश्रे दाता तो उस समय जो राजा थे कि क्या समय है समय क्या है सोला सो पचास से लेके 1850 का समय 1650 से लेकर 1850 तक का समय है और आपको पता है उस समय मुगलकाल भी है मुगलकाल उसमें चल रहा है 1650 की आसपास और वो देरे देरे बिटिशकाल की तरफ आगे बढ़ रहा है तो मुगलकाल का उस समय का अंतिम दौर मुगलकाल का चल रहा है उस समय तो उस समय क्या है जो राजा है जो हिंदू राजा है जो उस समय शाशक है उन शाशकों के पास अपने दर्बारी कभी हैं उन्होंने कभीयों को आश्रे दे रखा है तो उन राजाओं को रिजहाने के लिए ही केवल उन कवियों ने क्या किया कावे रचा केवल उन कवियों ने क्या किया कावे रचा और वो किसकी रूची के अनुसार था वो आश्रे दाताओं की रूची के अनुसार था जो जनता की रूची को बिलकुल सीरे से नकार रहा था रीतिकाल में जितना भी कावे रचा गया आचारे रामचंदर शुकल ने माना कि वह आश्रे दाताओं की रूची के अनुसार था और यही कारण था रीतिकाल के उदे होने का पर इसमें एक बात थी कि जनता की रूची के अनुकुल नहीं था उसको जनता की रूची को सीरे से नकार दिया गया जबकि भक्तिकाल में आप देखेंगे कि भक्तिकाल में सबसे आदा जो जोर दिया गया है वो जनता को ही ध्यान में रखके दिया गया है सर्व लोकमंगल की भावना आपने पढ़ा है लोकमंगल की भावना हमको रामा श्री में देखने में मिलती है और कबीर समा सुधारक के रूप में बात करते हैं जाइसी प्रेम से सम्मंदित बात करते हैं, कृष्णा श्रही में भी लोकमंगल की भावना एवं रस्य परिपूर्ण बातें मिलती हैं, तो वो जन जन से जुड़ा हुआ साहित्य है, जन जन से जुड़ा हुआ काव्य है, जबकि रीतिकालीन जो काव्य हैं, वो आश्रे दा काव्य हैं, आचारे रामचंद्र शुकले रीतिकाल का उदय मानते हैं, उसके बाद डॉक्टर नगेंदर क्या कहते हैं, बाहिय अभीवेक्तियों से निराश होकर, जब कवियों ने क्या काम किया, अपना आपको समेट लिया, अपना आपको कहा समेट लिया, घर के अंदर स समेट लिया, बाहिय अभीवेक्ति, मतलब उस समय राजनितिक जो माहूल था, वो भी ठीक नहीं था, जो सामाजिक माहूल था, वो भी ठीक नहीं था, तो उन सब चीजों को कवियों ने छोड़ दिया, और कवियों ने अपना आपको घर के अंदर समेट लिया, और घर के अ अभीवेक्ति माना गया जो अभीवेक्ति का जो माध्यम बना वो काम बना है ना काम से संबंदित बाते की गई वासना से संबंदित बाते की गई वासना बोलना थोड़ा ठीक नहीं है पर काम से संबंदित बाते की गई और यही आधार बना रीतिकाल का क्योंकि इस से जस्ट जश्त की गicamente कि भुट उसके जश्त बाद में बाद की गई लूब रिखे रहा है के भाहिए अभिवग्ति उससे परहएज़ां कर निराशो कर दिया जिसका आधार उन्हें काम को बनाया इसलिए रितिकाल की शुरुवात होती है और हजारी प्रसाद दुएदी जी कहते हैं कि इसका आधार क्या है उत्तर कालीन जो संस्कृत के लक्षण ग्रंत थे अब यह लक्षण ग्रंत थे एक बाद मैं बता देता हूँ हजारे परसाद दुएदी जी बोल रहे हैं कि उत्तर कालीन उत्तर कालीन मतलब जो संस्कृत के गंत थे जो बाद में संस्कृत के गंत रचे गए पहले रचे गए और बाद के समय के हैं जो वैदिक काल से थोड़ा नीचे के समय आता है तो उत्तर कालीन जो संस्कृत के गंत तो अब लक्षनगृंद को समझते हैं लक्षण घिंत आहिए अपको कोई नहीं बताएगा आपको अलग से सर्च करना पड़ेगा तो आपको चीजे साहिद मिल सकती है लक्षन का मतलब तो क्या है ग्रंत का सीधा सीधा मतलब है जिसमें कोई साहिद लिखा ओपर लक्षन का मतलब है देखो लक्षन का मतलब है के रूप रंग राग चाल ढाल वेश भूशा अदाएं ठीक है यह सब चीजें यह सब किसमें होती है यह इ इस्तरियों में होती है और ऐसे ग्रंथ जिन में इस्तरियों के इन सब लक्षणों से सम्मंदित बाते की गई हो इस्तरियों के इन लक्षणों को ध्यान में रखते हुए कावे की रचना हुई हो ऐसे ग्रंथ लक्षण ग्रंथ कहलाते हैं और इस प्रकार के ग्रंथों की लक्षणों का वर्णन मिलता है जिसमें रंभा, उर्वर्शी, मेन का इत्यादित तमाम अपसराएं थी उनके लक्षणों को वर्णित किया गया तो उनहीं संस्क्रिक्त के गंतों को आधार मानके रीतिकाल इन कवियों ने अपनी रचनाय की और यही कारण माना हजारी प्रसा के रीतिकाल में ये तीनों बता देगा रीतिबद, रीतिसिद, रीतिमुक्त बता देगा कोई और उसके बाद फिर सीधे रचनाय बता देगा और बाच चुटी हो गया रीतिकाल पर रीतिकाल यह नहीं है रीतिकाल में आपको इस सब चीजे पढ़ना जरूरी है मैं आपको वो बाते हैं बताने वाला हूं जो जल्दी से आपको पता नहीं लगने वाली हैं तो अभी हमने नामकरण देख लिया उदे हुने करण देख लिया लक्षंगरंथ आपको समझ में आ गया होगा लक्षंगरंथ ऐसे जिनमें इस तरियों के लक्षणों का वर्णन करते हुए क को लक्षन गंत कहते हैं उसके बाद अब रीती कालीन जो कावे है मतलब रीती काली के दोरान जो कावे लिखा गया उसकी विशेशताएं क्या हैं तो आपको बहुत ध्यान से एक एक कोश्चन इंपोर्टेंट है आप मेंसे तमाम लोग पूछते हैं कि देखो आप स्क्रिंश कालीन कावे की विशेशताएं पर चलते हैं मैं बूल गया जो मुझे कहना था माफी चाहता हूं तो रीती कालीन कावे की हाँ मेरे को याद आ गया मुझे और आप मेंसे तमाम लोग यह पूछते रहते हैं कि सर आपने कोश्चन आंसर फॉर्मेट में करवाओ देखो भाई जाके नेट पर भी दुनिया भर का मैटीरियल पढ़ा हुआ है जाके पढ़ लो यार मेरी क्या जूरत है तो अगर आप इन चीजों को ध्यान से समझेंगे पढ़ेंगे तो आपको अपना पी याद हो जाएंगे चीजे और इन से संबन इन से बाहर कोई कोश्चन जाने वा सत्सई परंपरा का पुनरुद्धार हुआ जैसे आपने पढ़ा होगा कि रीतिकाल के सबसे प्रसिद्ध कभी कोन माने जाते हैं रीतिकाल के सबसे प्रसिद्ध कभी माने जाते हैं बिहारी और बिहारी की भी सबसे प्रसिद्ध रचना माने जाती बिहारी सत्सई क्या मान से कवियों ने यूज किया कभी उसको दोबार से ले के आए अब मतलब क्या है जो सच्छाई परंपरा है यह मुक्तक कावे की एक विधा है विधा का मतलब है कि स्टाइल है यह कि स्टाइल है जिसमें कावे लिखा जाता है और किस कावे के अंतरगत आती है मैंने आपको हर व पूरागा पूरा पूरा एक साथ लिखा हुआ है और मुक्तक कावे में क्या है अगर कोई पूस्तक है और समें कुई काविता की रचना की गई है suppose करो मेरे पास फुस्तक है उस तक पर दो पेज हैं एक पेज़ पर एक कविता दूसरे पेज़ पर दूसरी कविता यह लिखी हुई है तो इस कविता में जो भी बात है वो यहीं पे सिम्टी हुई है उसका इसने पिछली वाली से कोई लेना देना नहीं है और अगले पेज वाली से लेना देना नहीं है यानि कि जो भी बात है वो एक ही कविता में एक ही छंद में पूरी हो रही है उसका आगे पीछे कोई मतलब यानि कि वो मुक्त है, यानि कि अपने आप में मुक्त है, तो अपने आप में जो कविता मुक्त है, उसी को मुक्तक कावे कहते हैं, और जो सत्सई परंपरा है, वो मुक्तक कावे की एक विधा है, मुक्तक कावे का की स्टाइल है, जिसमें कावे लिखा जाता है, अब यह होत साथ सो क्या सत्सई उसे कहते हैं जो साथ सो चंदो का संग्रह होता है क्या होता है साथ सो चंदो के संग्रह को सत्सई कहते हैं साथ सो चंदो के संग्रह को सत्सई कहते हैं और इस सत्सई में जिस चंद की प्रधानता होती है वो दोहा चंद होता है सत्सई जो परंपरा है जो स चाथ सो चंदों का संग्रा है उसमें दोहे की प्रधानता होती है दोहा एक चंद है आपको पता होगा और उसके साथ साथ में बीच बीच में सोरठा और बरवे चंद भी देखने को मिलता है यह है पूरी आपकी सत्साई परंपरा और सत्साई परंपरा के सत्साई परंपरा क के बारे में बात की जाती है, चाहे वह संयोग से संबंदित हो, चाहे वह वियोग से संबंदित हो, जब मैं आपको रस पढ़ाँगा, तब यह बाते आपको clear हो जाएगी, तो चलिये अब बढ़़ते हैं आगे, अब आपको पहली बार पता लगी सत्सवी परंपरा का पुनरत धर हुआ, कावय की भाषा क्या थी? तो कावे की भाषा ब्रजभासा थी, कौनसी थी, ब्रजभासा थी, जिसमें सूर्दास जी ने अपने पदों की रचना की, यानि की जытना भी क्रशना श्रह का कावे है, जितना भी कृष्ण कावेधारा कावे है जितना साहित है वो सब ब्रजभासा में लिखा हुआ है जो ब्रजमंडल में बोला जाता है और राजस्थान के भी ब्रजमंडल से लगते हुए जिलों में बोला जाता है जैसे भरतपूर छेतर लगता है उसके बाद कावे का रूप क्या था कौष का रूप क authentет अधिकतर मुक्तक का अब आप देखो वार आपके इस्वीट नहीं करूँगा मुक्तक कावे था और प्रभंद कावे देखने कि मिलता है पर प्रधानता किसकी मिलती है मुक्तक कावे की प्रधानता और चंद कौन सा मिलता है सबसे ज़्यादा रीतिकाल में जो चंद प्रयोग हुआ वो दोहा चंद प्रयोग हुआ साथ में सवया चंद भी प्रयोग हुआ क्योंकि सवया चंद भी शंगार रस को बढ़ावा देता है यानि शंगार रस को वर्णन करने के लिए सवया चंद अ अनुकूल होता है और आपको पता है कि रीती काल जो है वो पूरा श्रंगार रस से भरा हुआ है श्रंगार से ही भरा हुआ है क्योंकि लक्षन ग्रंथों से प्रभावित माना गया है और लक्षन ग्रंथों में इस्तरियों के लक्षनों के उपर कावे किया गया है और जब भ कई कई के चंद का प्रयोग किया गया और कवित्यत्यव का प्रयोग भी किया गया कहीं कहीं पर क्योंकि आश्रे है रविती काल में स्रंगारस सं wearing पर कहीं कहीं पर वीररस से सम्मंदित कुछ बाते आहीं हैं तो वहाँ पर कवित चंद का प्रयोग भी किया गया है क्योंकि कवित चंद वीररस के वर्णित करने के लिए अनुकूल माना जाता है उम्मीद करता हूं आपको चीजे बहुत बहतर तरीके समझ में आ रही होंगी इसलिए maximum share करना न भूलिए भाई, आप जैसे भाईयों के पास, आप जैसे दोस्तों के पास सब ये वीडियो पहुंच जाएं, सब कभला हो जाएं, इससे बढ़कर कोई बात नहीं हो सकती, उसके बात देखो, ऐसे तो चंद दोहा प्रयोग हो रहा है, सवया भी प्रयोग हो आपके पेपर में कहीं बार कूछा गया है, केशव दास की जो राम चंदरी का रचना है, उसको चंदो का अजाइब घर बोलते हैं, और इससे सम्मंदित एक मैं आपको बहुत ही रूचिकर किस्सा सुनाता हूँ, जो केशव दास हैं, आपने सुना होगा मध्यप्रदेश म सलाम देती हैं, जो और्चा नरेश थे, राजा मधुकर शाह, उनकी पतनी थी, वो राम भक्ता थी, वो एध्या से राम चंदर जी को ले के आई थी, और और्चा में विराजमान हुए, उसके बाद, वहाँ पे छोटी एध्या और्चा को बोला जाना हुआ, जो आप मैं से मध्यप्रदेश से देख रहा होगा, और और्चा के बारे में सुनाओगा, तो मैं जरूर बताईएगा, तो इसमें क्या है, जो राजा थे, और्चा के नरेश थे, राजा मधुकर शाह, राजा मधुकर शाह के संदक्षन में थे, केशवदास, और केशवदास की मंडली थ उनके साथ में नित्यांगना भी थी और गाने बजाने वाले भी थे कभी थे तो उन लोगों में आपस में बहुत प्रेम हो गया और उन्हों ने इस उद्देशे से कि मरने के बाद कहीं हमको अलग नहीं पड़े इसलिए हमें काम करते हैं एक साथ मर जाते हैं और भूत बन ज पिया करने के बाद सब के सब उसमें जलके मर गए पर अपने कर्मों के अनुसार ही जीब की गती होती है ऐसा भरतिदर्शन बनाता है तो कोई कहीं चला गया कोई कहीं चला गया भूत बन गए सब कोई कहीं चला गया कोई कहीं चला गया और केशवदास भी प्रेत यूनी को प केके करए क समय राम जी के चरित्र का वर्णना पूरी की पूरी मतलब जो राम जी का चरित्र है जो पूरी रामायन है उसको राम चरित्र कमें वर्णित किया गया गया है तो नहीं qualcosa हो गया हैये तो उसpriom эти दाजी ने केशवदास का उध्धार किया ये बात आपको याद रखने चाहिए और आचारे राम चंद्र शुकल ने मैं बाद में बता दूंगा आचारे राम चंद्र शुकल ने आपको प्रेत की तो सबसे पहले क्या हुआ कि ये जन काव्य नहीं था, अब से पहले जो काव्य था, भक्ति कालीन जो काव्य था, वो जन साहित्य था, वो जन काव्य था, और ये जो था, वो जन काव्य नहीं रहा, ये कैसा बनके रहे गया, ये दर्बारी काव्य बनके रहे गया, और यही इसके पतन का कारण भी रहा, कि 200 साल के एक छोटे से पीरिड में ही ये समाप्त हो गया उसके बाद अब इसमें भक्ती देखने को नहीं मिलती है भक्ती देखने को नहीं मिलती है तो पर कहीं-कहीं पर थोड़ा-थोड़ा-थोड़ा सा वर्णन मिलता है भक्ती वैसे देखने को नहीं मिलती है कहीं कहीं पर वर्णन देखने को मिलता है कहां पर देखने को मिलता है मंगलाचरण मंगलाचरण का मतलब है जब किसी चीज की शुरुआत की जाती है तो वहां पर भगवान का इश्वर का या किसी भी इश्वर के सुरूप का ध्यान किया जाता है जैसे हिंदूों में परंप था ही नहीं, वीर कावे नहीं था, अब ये बात क्यों important आई, क्योंकि राजाओं उन्हें आश्रे दिया, तो वहाँ पे उनकी बढ़ाई करनी चाहिए थी ना, वीर कावे लिखना चाहिए था, पर वीर कावे नहीं लिखा, और नहीं नीती से सम्मंदित कोई ग्रंत इसमें तो ये इसकी गौनता थी, तो ये सारी की सारी basic बाते थी, sir related, अब जो आचारे विशुनाद प्रसाद मिश्र हैं, उन्होंने रीती काली इन कवियों को तीन भागों बाट दिया है, जिसमें रीती बद्ध कवी हैं, रीती सिद्ध कवी हैं, और रीती मुक्त कवी हैं, रीत लक्षन गंत होंगा, लक्षन गंत में क्या बात आई, इस तरीके लक्षनों की चर्चा की, इस तरीके जो लक्षन है, उनकी चर्चा की, इस तरीके लक्षन के आधार पे कवियों को बैटा गया, रीती बद्ध कवी, रीती सिद्ध कवी, रीती मुक्त कवी, तो रीती बद कभी किसको गहते हैं ऐसे कभी जिनोंने संस्कृत के लक्षण ग्रंथों को आधार मानकर जिनोंने संस्कृत के लक्षण ग्रंथों को आधार मानकर और उसी रीती में बंद कर जिस रीती में लक्षण ग्रंथों को आधार मानकर उसी रीती में बंद कर हिंदी इसमें जो यह बहाशा है इसमें लक्षण गंथो का निर्मान किया। जिं जिंंकृट substitute कि नक्षण कौन दिया और उसी रिती परंपरा में बहुत कर उन्होंने अपने लक्षण मर्ण की रचना की। उनको रिति बध कभी माना गा। रिती सिद्र कभी कौन थे जिन्होंने सीधे सीधे किसी लक्षन गंत को नहीं लिखा जिन्होंने यहाँ पर तो क्या हुआ कि लक्षन गंतों को आधार माना रिती बद्ध वालोंने लक्षन गंतों को आधार माना और लक्षन गंती लिखे किसके लक्षन गुंतों का धार्माना संस्कृत के लक्षन गुंतों का धार्माना और ब्रजभासा में या रीती कालिन भाशा में ब्रजभासा ये तो ब्रजभासा में फिर अपने लक्षन गुंतों की रचना की रीती बद्र कहलाए रीती सिद्ध में क्या था कि उन्होंने लक्षन ग्रंथों को तो नहीं लिखा पर जो परंपरा चली आ रहे थी जो लक्षन ग्रंथों की परंपरा चली आ रहे थी उनका पालन किया और उसी दाइरे में उसी मर्यादा में उसी रीती में उसी लीख पर उसी रूड में उसी रूड में उसी रस्ते पर चलते हुए उन उसके बाद रीती मुक्त, आपको पता लग जाएगा, रीती मुक्त का मतलब क्या है, कि ये जो रीती चली आ रही है, लक्षन गंतों को आधार पे रखके, जो कावे करने की रीती चली आ रही है, पहले तो डिरेक्टली लक्षन गंत लिख दिये, रीती बद्धवालों ने, रीती सिद्धवालों लक्षन गंत नहीं लिखे, पर उस रीती को फोलो किया, उस पैटन को फोलो किया, उस परमपरा को फोलो किया, और उसी आधार पे अपने कावे लिखे, और रीती मुक्त वालों ने न तो कोई लक्षन गंत लिखा, और जो रीती चली आ रही थी, जो उसको माना नलक्षन गुंत लिखे स्वतंत रूप से रचना की उन्होंने क्या किया स्वतंत रूप से रचना की तभी तो माने जाएंगे रीती से मुक्त होना अलग अटके तो रीती मुक्त वो कहला है तो यह तीन तीन है रीती बद्ध हैं रीती सिद्ध हैं और रीती बद् सारे हैं पर आपको कुछ ही नाम याद रखने जरूरी है तो जो रीती बद्ध कवी है रीती बद्ध कवियों में जो पहला नाम है वो केशव दास है जिनके बारे में मैंने भी आपको कहानी बताई है तो इनकी एक और भी बात बताई है कि इनकी रचना एक है जिसका नाम रा तो केशव दास रीती बद्द कवी हैं चिंतामनी हैं मतिराम हैं सेनापती हैं देव हैं पदमाकर हैं विखारी धास हैं यानि कि सबसे अधिक कवी जो आपको पढ़ने हैं जो आपके एक्जाम पॉंट व्यू से इसके बाद जो अगला पार्ट रितिकाल का आएगा उसमें हम इन सभी कवियों की रचनाओं को पढ़ेंगे कौन सी रचना हैं जो आपके एक्जाम में पूछी जाती है और कौन सी वो पंक्तियां हैं जो बार बार आपसे एक्जाम में पूछी जाती है तो अमीद करता हूँ आज का पूरा लेक्चर आज का पूरा वीडियो आपको समझ में आया होगा समझ में आया तो मैक्सिमम शेर कीजिए अपने दोस्तों के साथ में और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए साथ में अगर वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आ रही है तो लाइक करना भी मत भूलिए आप देख रहेते हैं राम जी की पैट शाला मैं हूँ राम भर्द्वाज जे हिंद जे भारत